हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मेरे इस यूटीब चैनल में आप लोग का स्वागत है तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं टू एस्टोडी केक उस से पहले गाइस आप लोग के हमारे हमें बहुत कमेंट आ रहे थे कि आप क्या बोल रहे हो हमें कुछ समझ में नहीं आ है तो दोस्तों उसके लिए मैं आप लोग से सौरी बोलता हूं क्या हुआ कि मैंने एडिट करते हुए मैं देखा नहीं था कि वाइस हमारा कमें और मेजिक जाता है तो मैंने वापस से इस वीडियो को मैं अप एडिट करके मैं अपलोड करने वाला हूं आप लोग के लिए तो गाइस हमने लिया है टोटल तीन केजी के केक है नीचे वाले जो है दो केजी के केक है ओपर वाले जो हम यूज कर रहे हैं वन केजी के हैं नीचे हमने लिया है विप क्रीम ये विप क्रीम दोस्तों हम रिच के यूज कर रहे हैं आप कोई सा भी यूज कर सकते हो सब कर डि यूज़ करते हैं तो यह थोड़ा हम लोग का हाई क्वालिटी क्रीम है यह गॉल्ड विप क्रीम है यह थोड़ा महेंगा आता है मार्केट में यह हमने लिया है टोल नमबर नोजल है इस तरह से हमने फ्लावर के डुक्रेशन किया है और यह बहुत ही प्यारा ऐसा डिजैन आ स्कीन कलर बोलते हैं घम एकदम हलिका सा और जिया है तो औरेंज कलर थोड़ा से यूज़ कर dal कि तो स्कीन कलर हो जाएगा तो guys यह हमारा cake first layer तयार हो गया है second हमारा बाकी है second हमारा white cream से finishing है और एक mem का comment आया था कि बड़फी आप किस तरह से बनाए है तो हमने क्या किया है scale लिया है और scale से तेरशा जिसको बोलते है न यानि आपको cake जैसे आपका estate है और scale आपको कि तीर्शा रखने हैं कि तीर्शा करके आप वह इसा डिजैन आपका आ जाएगा फिर भी मैं एक वीडियो में बनाओंगा उस में के लिए और वीडियो में अप्लोट करूंगा इसका मैं वीडियो नहीं ले पाया था प्रफी कैसे बनाते हैं उसके लिए सौरी तो यह केक अब हमारा रेडियो होगी है और यह स्टीप केक हम रखने के वाद जो हम साइड में हम पाइपिंग यूज किये हैं नोजल यूज किये हैं वो साइड से हम कौवर करेंगे इस तरह से इस तरह से आप पोड़े में कौवर कर लो यह हमारा केक रेडिय ही होने वाला है अभी आपको कुछ भी कमेंट रहेगा मैं उसी टेम ही मैं आपको मैं कोसिस करूंगा रेपलाई देने का दोस्तों हुआ है कि यह मेरा चैनल कुछ वजह से मेरे पास से खो गया था लेकिन अल्ला कर शुक्र है यह चैनल हमारे पास वापस से आ गया है और मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोग ने कमेंट किया और सौरी इस बात से है कि मैं जवाब नहीं दिया था वो हुआ था इसलिए कि मेरा मौल किसी ने हैक कर लिया था और इसका जी मेल पासवर्ट में सब में भूल चुका था तो दोस्तों यह कैसा लगा आप इस वीडियो में फिर एक न्यू ब्लॉग के साथ